ये gujiya देखिए कितनी ज़्यादा खस्ता बनी है, बिना शक्कर के मुंह में घुल जाने वाली और बहुत ही मज़ेदार बनी है। तो आज बनाएंगे दिवाली स्पेशल gujiya ki recipe, इसे करंजी भी कहा जाता है। INGREDIENTS मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, मेजरमेंट को ध्यान में ज़रूर रखें। तो सबसे पहले एक पैन में आधा कप घिसा हुआ सूखा नारियल लेंगे और धीमी आंच पर तीन से चार मिनट भूनेंगे। फ्लेम को आपको बिल्कुल लो पर ही रखना है और नारियल का कलर चेंज नहीं करना है। तो नारियल को भूनते हुए तीन मिनट हो गए हैं और हल्का सा इसका कलर चेंज होना शुरू हुआ है और ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो गया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब पैन में एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे और इसमें दो बड़ा चम्मच रवा ऐड करेंगे। ये मैंने बारीक वाला रवा लिया है, इसे सूजी भी कहा जाता है। बिल्कुल धीमी आंच पर रवे को तीन से चार मिनट भूनेंगे। फ्लेम को बिल्कुल भी आपको हाई पर नहीं करना है। तो रवे को भूनते हुए तीन चार मिनट हो गए हैं और हल्की हल्की खुशबू आने लगी है। इसका भी कलर आपको चेंज नहीं करना है। अब इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। अब फिर से पैन में एक बड़ा चम्मच घी ऐड करेंगे और इसमें एक तिहाई कप मिक्स ड्राई फ्रूट डालेंगे। इसमें मैंने काजू, बादाम, पिस्ता और chirongi लिया है। काजू, बादाम और पिस्ता को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसे भी धीमी आँच पर दो से तीन मिनट भूनेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स को धीमी आँच पर भूनते हुए दो तीन मिनट हो गए हैं। हल्की हल्की खुशबू आने लगी है। अब इसमें एक बड़ा चम्मच खसखस ऐड करेंगे और इसे आधे से एक मिनट धीमी आंच पर भूनेंगे। तो खसखस को भूनते हुए एक मिनट हो गया है। अब इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। अब ये मैंने डेढ़ सौ ग्राम मावा लिया है। मावा आपको अच्छा फ्रेश लेना है। इसे भी धीमी आंच पर पाँच मिनट भूनेंगे। मावा भुना हुआ ही रहता है, लेकिन फिर भी इसे धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट भून लेंगे ताकि इसके अंदर का जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो निकल जाए। फ्लेम को आपको बिल्कुल लो पर ही रखना है और मावे को लगातार चलाते रहना है। तो ये देखिए मावा इस तरह से इकट्ठा होने लगा है। इसके अंदर का जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो निकल गया है और मावा अच्छी तरह से भून गया है। तो फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर ऐड करेंगे और क्वार्टर टी स्पून जायफल का पाउडर मिलाएंगे। अब सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो मावा अभी काफ़ी गर्म है, तो बिल्कुल आराम से और हल्के हाथ से सबको अच्छी तरह से मिलाएं।
अभी इस स्टेज पर आपको शक्कर या गुड़ ऐड नहीं करना है क्योंकि मावा अभी काफ़ी गर्म है। अगर आप अभी शक्कर या गुड़ ऐड कर देंगे तो ये काफ़ी गीला हो जाएगा।
तो सभी चीज़ों को मैंने बिल्कुल हल्के हाथ से और अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अभी ये बिल्कुल हल्का ही गर्म है। तो अभी ये मसाला बिल्कुल हल्का गर्म है, तो इस स्टेज पर इसमें एक तिहाई कप गुड़ का पाउडर ऐड करेंगे। एक साथ ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा ऐड करें और अच्छी तरह से मिक्स करें और आप इसे टेस्ट करके देख लें कि आपको कितना मीठा रखना है। तो इतने मसाले में एक तिहाई कप गुड़ का पाउडर बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। ये बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं लगेगा और आपको कम मीठा भी नहीं लगेगा। तो अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो थोड़ा पाउडर ऐड कर लें और अगर कम मीठा खाते हैं तो आप इससे भी थोड़ा और कम कर सकते हैं। तो मैंने इसमें पूरा एक तिहाई कप गुड़ का पाउडर ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो ये मसाला देखिए, ना तो ये बहुत ज़्यादा ड्राई है और ना ही बहुत ज़्यादा गीला है। हल्का सा इसमें मॉइस्चर है जो gujiya में खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरह से ये मसाला बनना चाहिए और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब मिक्सिंग बाउल में डेढ़ कप मैदा लेंगे। आप आधा मैदा और आधा गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। इसमें क्वार्टर कप बारीक रवा ऐड करेंगे, जिससे gujiya का जो कवर है वो अच्छा क्रिस्पी बनेगा।
अब इसमें आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे, जिससे ऊपर का कवर फीका ना लगे। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें क्वार्टर कप घी ऐड करेंगे। आप चाहे तो तेल भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन घी से gujiya अच्छी खस्ता बनती है। इस प्रोसेस को मोयन कहते हैं। अब मोयन को आटे में अच्छी तरह से मिला लेंगे। डेढ़ कप मैदा और क्वार्टर कप रवा के लिए इतना मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। मोयन को आटे में अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मुट्ठी बाँध कर देखेंगे तो इस तरह से बन जाना चाहिए और आसानी से टूट जाना चाहिए। इसका मतलब जो इसमें मोयन डला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके अच्छी तरह से नीट करेंगे। तो पहले थोड़ा पानी ऐड करें और अच्छी तरह से मिक्स करें और फिर ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करें।
तो अभी थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आटे को अच्छी तरह से मिला लेना है। आटे को ना तो हमें बहुत ज़्यादा सख्त गूंदना है और ना ही रोटी के आटे की तरह बिल्कुल नरम बनाना है।
तो रोटी बनाने के लिए हम जितना नरम आटा गूंदते हैं उससे हमें आटे को थोड़ा सा सख्त रखना है। तो परफेक्ट gujiya बनाने के लिए ये प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ध्यान रहे एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा पानी डालें, अच्छे से मिक्स करें और चेक करें। तो ये आटा अभी बहुत ज़्यादा सख्त नहीं है और ना ही बिल्कुल नरम है। तब इसे रेस्ट के लिए 20 मिनट रखेंगे। तो आटे को रखे हुए 20 मिनट हो गए हैं। तो ये आटा भी थोड़ा सा सख्त है, तो हल्का हल्का पानी का छींटा देकर इसे अच्छी तरह से नीट करेंगे और हल्का सा नरम करेंगे। आटे को 8 से 10 बार इस तरह से पटकेंगे जिससे ये अच्छा लचकदार हो जाएगा। तो gujiya बनाने के लिए आटा बिल्कुल रेडी है और ये देखिए ना तो ये बहुत ज़्यादा सख्त है और ना ही एकदम नरम है। अब थोड़ा सा आटा लेकर इसे रोल करेंगे और पूरी की तरह बेल लेंगे। इसे एकदम पतला नहीं बेलना है, जितनी पतली हम रोटी बनाते हैं उससे हल्का सा मोटा रखना है। और बाकी आटे को साइड में अच्छे से ढक कर रखें ताकि सूखे नहीं। तो इस तरह से मैंने इसे एक साथ बेल लिया है। अब आप चाहे तो एक राउंड कटर ले लें या कोई ढक्कन ले लें या फिर इस तरह की कोई शार्प डिश ले लें। तो इससे ये एकदम गोल शेप में आ जाएगा और सारी gujiya एक समान बनेगी। अच्छे से कट करने के बाद एक्स्ट्रा आटे को निकाल देंगे और बाकी के आटे में मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से ये पूरी बना ली है। ये ना तो बहुत ज़्यादा पतली है और ना ही एकदम थिक है। अब इस तरह से किनारे पर अंगूठा रखकर इसमें स्टफिंग करेंगे। स्टफिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपको कम चाहिए तो दो छोटा चम्मच काफ़ी रहेगा और अगर अच्छी भरकर चाहिए तो कम से कम तीन छोटा चम्मच ज़रूर डालें। तो यहाँ पर एक gujiya में मैं तीन छोटा चम्मच मसाला भरूंगी। मसाले को हल्का सा किनारे पर करें और साइड में थोड़ी सी जगह छोड़ें। अब इसके किनारों पर हल्का हल्का पानी लगाएंगे ताकि gujiya अच्छी तरह से चिपक जाए और फ्राई करते वक्त खुले नहीं। अब एक साइड पर उठाकर इसे दूसरी साइड पर अच्छी तरह से चिपका देंगे। इसके किनारों को अच्छी तरह से प्रेस करके एकदम पतला कर देंगे ताकि फ्राई करते वक्त ये खुले नहीं। अगर आप इसे अच्छे से चिपकाएंगे नहीं तो फ्राई करते वक्त ये फट सकती है। तो इस तरह से मैंने इसके किनारों को अच्छी तरह से चिपका दिया है और एकदम पतला कर दिया है। अब अगर आपके पास gujiya बनाने का सांचा नहीं है तो फोक की हेल्प से आप इस तरह से इसे अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे, जिससे gujiya दिखने में अच्छी लगेगी और अच्छी तरह से चिपक जाएगी, फ्राई करते वक्त खुलेगी भी नहीं। इसके दूसरे साइड भी आप चाहे तो डिज़ाइन कर सकते हैं। अब फोक के दूसरे साइड से gujiya के किनारों को थोड़ी थोड़ी दूर पर इस तरह से अंदर की तरफ करेंगे, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बन जाएगा जो दिखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। तो ये हमारी एक gujiya बनकर रेडी है।
अब gujiya बनाने का दूसरा डिज़ाइन जो आप सबको पता ही है, तो मसाला भरने के बाद इसके किनारों को सबसे पहले अच्छी तरह से चिपका देंगे। तो किनारों को सबसे पहले अच्छी तरह से एकदम चपटा कर लें और इस तरह से फोल्ड करें। आटे को अंदर की तरफ ले जाके थोड़ा सा ऊपर उठाएं, उसके बाद फिर से अंदर करके थोड़ा सा ऊपर ले जाएं और फिर इस तरह से घुमाते जाएं। तो ये डिज़ाइन काफ़ी पुराना है और दिखने में भी अच्छा लगता है और इस तरह से फोल्ड करने पर भी gujiya फ्राई करते वक्त खुलती नहीं है। इस डिज़ाइन में आप अंदर फोल्ड करने के बाद आटे को थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठाएं और फिर अंदर की तरफ फोल्ड करें। तो यह हमारी दूसरी gujiya भी बनकर रेडी है। अब कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और तेल को बहुत ज़्यादा तेज़ गरम नहीं करना है, नहीं तो gujiya डालते ही इसके कवर पर बबल्स आ जाएंगे जो दिखने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो तेल का टेम्परेचर चेक करने के लिए आटे की छोटी सी गोली डालेंगे। ये एकदम से ऊपर नहीं आना चाहिए, गोली बिल्कुल आराम से ऊपर आएगी और जैसे ही ये ऊपर आएगी इसका मतलब तेल gujiya फ्राई करने के लिए रेडी है।
तो जब तेल गर्म हो जाए तो फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देंगे और इसमें gujiya डाल देंगे। gujiya को बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई करना है जिससे ये अंदर तक अच्छी तरह से फ्राई होगी और एकदम खस्ता बनेगी। gujiya जब फ्राई हो जाएगी तो ये अपने आप ऊपर आ जाएगी और उसके बाद ही आपको इसे पलटना है। तो सारी gujiya तेल के ऊपर आ गई है, अब इसे पलट देंगे। अब दोनों साइड अच्छा गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। तो gujiya को मैंने पूरा धीमी आंच पर ही फ्राई किया है और इसे फ्राई करने में मुझे 10 से 12 मिनट लगे और ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब इसे किसी नेट में या फिर बास्केट में निकालें ताकि इसमें थोड़ी हवा लग जाए और ये खस्ता बनी रहे। तो इस तरह से सारी gujiya फ्राई कर लेंगे। तो जब आप सेकंड बैच डालेंगे तो तेल काफ़ी गर्म रहेगा, तो फ्लेम को बंद कर दें और तेल को थोड़ा ठंडा होने दें और उसके बाद ही gujiya डालें। gujiya डालने के बाद आपको फ्लेम को बिल्कुल लो पर ही रखना है और लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है। जब gujiya थोड़ी फ्राई होने के बाद तेल के ऊपर आ जाए उसके बाद ही आपको इसे पलटना है। तो इस तरह से मैंने सारी gujiya फ्राई कर ली है और टोटल ये तेरह gujiya बनकर तैयार हुई है और जितना मैंने मसाला और आटा रेडी किया था वो पूरा यूज हो गया है। तो दिवाली पर आप एक बार इस तरह से gujiya बनाकर जरूर देखें, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।